लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें शान्ती, तुम ग्लाइचुलेशुस बेटी, मुझे वाकालत के मुतान दुपास कर लिया सब आपका अशिर्वात है पिताजी शान्ती, मैं जानता हूँ तेरी इस फिकी मुस्कराहट के पीछे दर्द भी है लेकिन बेटी, तु इस घर की रौनक है, तु यही देख देख कर अंजीते हैं बता तुने अपने बारे में क्या फैसला किया बेटी, जाने वाला कल, कल के साथ चला गया अब आने वाले कल की बात सोच पिताजी, मैंने यही फैसला किया है कि मैं प्रैक्टिस करूंगी और आपके आशिरवात से एक दिन कामियाब अकील बनकर आपका नाम रशन करूंगी पस यही सोचा प्रैक्टिस तो तु शादी के बाद भी कर सकती है पिताजी मेरा दिमागा भी बहुत परेशान है मुझे शादी के लिए मजबूर न कीजिए अच्छा जैसी तरी मर्जी है, कोई जल्दी नहीं है, आराम से सोच लेना अरे हा मैं तो भूली जाता, तरी खत आया हुआ है आप की विजए विजए मेरी अच्छी शांती दीदी आप ये खत पाकर हैरान तो होंगी कि विजए को बरसो बाद आपकी याद कैसे आगी दीदी, शायद मेरा जनम इसी लिए हुआ था कि मैं आपको, अपनी चाचा को और गोरी चाची को दुखो की भटी में छोग दूँ चाचा ने मेरी खुशी के लिए अपनी खुशी की आहूती दी और उस आग में तीन घर सुलग उठे अब मुझे यकिन हो चुका है कि गोरी चाची की जिंदेगी आपके हाथ है गोरी चाची का तो यहां तक कहना है कि आप अगर चाचे से अभी शाथी कर लें तो गोरी चाची के मन को शांती मिलेगी इस बात का फैसला मैं आप पर छोड़ती हूँ क्योंकि मेरी जैसी मुर्ख लड़की का आपको समझाना सूरज को चिराग देखाना है कौन है नमस्ति नमस्ति राजबाबो कहा है जी वो तो दफतर गए है कौन से दफतर में काम करते हैं पंचायत में कलार्क है पंचायत में कलार्क जी हाँ आप कौन है जी जब वो शहर में पढ़ते थे हमारे किरायदार थे सिर्फ किरायदार ही नहीं बलके हमारे घर के आदमी जैसे थे मेरे माता पिता उन्हें अपने बच्चे के तरह समझते हैं मेरे भाग कि क्या आप आई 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 बैठिये तो मैं बचा देती हूँ बैठो बेहन आप ऐसे वक्त आई कि वो घर में नहीं मुझे अपनी बेहन समझू तुम्हारी मदद के लिए कोई नौकर चाकर नहीं बेहन भागों के यहां नौकर चाकर का हूँ दुख तेती ही होते हैं ऐसा क्यों कहती हो जिसका देवता समान पती हो उससे बढ़कर भाग गया और किसके होंगे इसमें कोई शक नहीं बेहन मेरे पती तो देवता है पर बहुत दुखी है और उनके सारे दुखों का कारण मैं ही हूँ भगवान मुझे मौत दे दे बेहन तो शायद उन्हें शानती मिल जाए ऐसा क्यों कहती हो बेहन शानती तो अपने मन के अंदर होती है क्या वो तुमसे प्यार नहीं करते है उनके मन में तो प्यार ही प्यार भरा है लेकिन वो प्यार मुझ तक नहीं पहुँच सकता मैं उसकी हगदार भी नहीं हूँ इस अंदी अपा अच को अपने चर्नों में जगा दी है उनके यही उपकार क्या कुछ कम है वो बहुत महान है बहन, मुझे तो कुछ नहीं कहते पर रात को नीद में सोई-सोई किसी का नाम लेते है कहते हैं, शांती, मुझे माफ करदो मैंने तुम्हारे साथ बहुत अन्याय किया है अब तुम ही बताओ बहन जब उनकी शांती कहीं और है तो जीते जी मुझे शांती कैसे मिल सकती है मेरी शांती तो मेरी मौध ही में है बहन, मौध का सहरा तो बुस्तिल लेते हैं अगर शरीर के एक हिस्से में दर्द हो तो उसे काट देने का नाम इलाज नहीं आओ मेरे साथ, आओ बहन जानती हूँ बहन, इस वक्त तुम कैसी लग रही हूँ? कैसी? जैसे प्रभाद के समय, सुरज की पहली किरफ शयद वो आ रही है देखो, उनसे मत कहना के मैं यहाँ हूँ हाँ? आप, आप चुप क्यों हैं? दफतर से ठक कराया आप, आप बात भी क्या है करने के लिए आपने मेरी तरफ कोर से देखानी हूँ देखा है, अच्छी तरह देखा है क्या मैने तुम्हे कभी कहा है कि तुम खुबसूरत नही हो? फिर ये बालों में फूल ये सिंगार करने के का जरूरत है? लाश को भी उजला कफन पहना कर फूल चड़ा देते हैं तो क्या मैं जीते जी सिंगार नहीं कर सकती? सिंगार उस वक्त करते हैं जब किसी का दिल जीतना हो किसी को अपने जाल में फंसाना हो यहां तो पंची अपने आप जाल में फस चुका है भगवान के लिए बस बस रहने दो आज तक जो कुछ किया है भगवान के लिए किया है दुनिया के लिए किया है अरों के लिए किया है मकर दुनिया ने मेरे लिए क्या किया है करी करी बग्वान के लिए ऐसा नहीं कर दो नहीं कर दो अपक दिये हैं मैं कोरी जा कोरी मुझे मुझे मौफ कर दो चाय बस चाय की कस रह गई थी क्यों बहुत बड़ा काम किया है मैंने इससे ज्यादा और क्या कर सकती थी मैं समझ जा था मैं और गौरी नदी के दो किनारे हैं जो आपस में कभी नहीं मिल सकते लेकिन तुमने इन्हें मिला दिया बस बस अब रहने दीजिये बाते आज तक ये खयाल नहीं आया कि दफ्तर जाने के बाद घर का काम काज कौन करेगा कम असकम गौरी बहन के लिए नौकरी रख दिया होता खयाल कैसे आता आज तक इनसान थोड़ी ही था मेरी सोई हुए इनसानियत को तो तो तुमने जगाया है एक भटका हुआ राही था जिसे तुम रह पर ले आई हो जो बीद गई सो बीद गई अब उसे भूलकर अपने इस छोटे से संग्सार को स्वर्ग बनाईए स्वर्ग तो तुमने बना ही दिया है हमे तो इस स्वर्ग को संभालना है पता नहीं तुमारे इतने बड़े उपकार का बदला कैसे चुकाऊंगा शानती शानती क्या क्या तुम हाँ बेहन वही शानती जिसके कारण तुम नहीं देदी तुम तुम मेरे लिए वो हो जो चांद सूरज भी नहीं हो सकते तुमने मुझे आखे ली नेरे मन का दीप जलाया दीदी जहां तुमने इतने इहसान किये वहाँ ये गुपकार और कर दो मुझे वो पैष्चु लएन दो बेहन जिनके परते ये घर स्वारी बन गया बेहन तुम महाल हो दीदी जब से कड़की आई है दोस्तों ने भी आना छोड़ दिया अभे उधारी खेल दो इमानदार आदमी हूँ क्या है बेह चल दिखा गुरु गुरु अकबार चुडा कर लाया क्या अरे नहीं गुरु परो तो शीला ने आत्म हत्या कर ली शीला नाम की एक लड़की ने जो शादी से पहले हामला हो गई थी कुए में कूद कर आत्म हत्या कर ली वाप रहे उसकी छोड़ी हुई चिठ्थी से पता चला कि उसके प्रेमी ने उसे धोका देकर किसी और लड़की से शादी कर ली थी लेकिन चिठी में प्रेमी का नाम और पता नहीं लिखा खजपट ये दिल की बड़ी अच्छी थी बेचारी नहीं तो आज मुझे फांस ही लग गई होती भगवान उसकी आत्मा को शांती दे ये तो कल का अख़बार ले आया है पैसा क्या हराम का होता है चल वापस देखरा जल्दी जा चोर कहीगा चोर लुटेरों से क्या कातिल अच्छी होते हैं कातिल कौन कातिल आप क्या आपने उस निर्दोस लड़की की हत्या नहीं की क्या आप बख रही हो किसकी शिला की अशीला अब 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 अचीला कुन था वही एतीम लेटी जिसकी आप मदद किया करते थे आज आपके कारण शीला ने जान दी है और उसके बाद नचाने कितनी मासूम देविया होंगी जो आपकी वासना का शिकार बन कर अपना अंकरती रहेंगी तेरे मुँ में इतनी लंबी जुबान फिर कभी मेरी बातों में दखल दिया तो जीता नहीं छोड़ूँगा समझी जाजिक अब जी रही हूँ मर्द तो उसी दिन गई थी जब चाचा के लाग समझने पर भी आपका दामन पकड़ा था याद रखे आपने जब फिर इस तरह का कोई पाप किया जो फिर शांती दी दी आज बहुत खोश नजर आ रहे हो तुम्से नहीं बोलते दी दी क्यों आँखों से उजल होते हैं भूल गई मालूम है बढ़ोसन से चिथी लिखवाने में कितनी मुश्किल होई नहीं नहीं थेरो बते हैं अच्छा घर का आनन आबाद होने वाला है गुरू गुरू जी गुरू क्या है ओ गुरू जी से मिलना है वो घर में नहीं है और कभी उनसे मिलने की कोशिश ना करना है मैं जानती हूँ तुन ही उन्हें बगाड़ रखा है मैंने, अरे शैतान को कोई क्या बिगाड़ेगा, मैं तो गुरू का रखवाला हूँ, अगर मैं नहीं होते है ना भावेजी, तो आज तक पुलिस कभी का गुरू को सुस्रा ले गई होती है, चेक की पीस में, बकुमा, कौन सा पाप की आल में है, सबसे पहला पाप तो उसका जिंदा है, जी हाँ, एक को अगरा वा ओ, गुरू जी है, तो यहाँ क्या कर रहा है? गुरू, भावी जी से में तुमारी टालीब कर रहाँ है, पूछो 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 आपूछो उठ, बुराई कर रहा है ताक है, तुम यहाँ ख़़िए सुन गाहीं ही तिया चर।, च तेरी भी गर्दन मेरे मुख़्ी में है, अगर भंडा फोड़ दिया ना, तो भगले जागता फिरेगा, हाँ, बढ़ा आया भंडा फोड़ने वादा, त्याद, आज तक तेरा वास्ता काहरों से पड़ा होगा, लिख ले, मेरा भी नम खत पटिया है, आज से अपने दिन गि हाँ, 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 हाँ! मेरी जान, जानता हूं, मेरी याद में खुल गए होगी है, मैं तो तेरे पास ही आ रहा था, चल चल आज हर्बात का फैसला हो जाना चाहिए महब्बत का फैसला इन गल्जेम में थोड़ी होता है, चल अपनी खास जगहा पे चले खाई चल dessoo, चल आछाई आख ये क्या है औ Erik क्यों? ये महबबत के लाइक जगा', अब तो मेरीजिन क्या कहना है हम्हाई शादी कब होगी अर अज बदब हो यही जाएगी कर आग कर र यह दो दूसरे स्यादी के एगर दूसरी ज्रीच इंड रिटी है तुमhज 153 तुम्हारी नहीं तुम्हारी नहीं तुम्हारी बीवी नहीं य। हो तुश्काषब्स अजलिद मौने खोरे बिट्ना ह्में अन वह~? ये ना भूलो बेला कि मर्द मर्द होता है और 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 मेरा क्या जाएगा तुम्हारी बदनामी होगी अच्छा तो आज तक तुम मुझे सब्स बाग दिखाते रहे क्या इस दिन के लिए मैं अपना घर बार जेवर बेश कर तुम्हें रुपया भेजती रही तुम्हारी महब बाहना थी तुम सिर्फ मुझे बरबाद करने पर तुले हुए थे लेकिन मैं भी चुप नहीं रहूँगी सारा शेहरी कटा कर लोगी तुम मेरा क्या विगाड़ लोगी ऐस सबूत क्या है तुम्हारे प्यार भरे खत तुम्हारे हाथ के लिखेवे जूटे वादे ये दे मुझे वादा करके मुकरना नहीं आता मैं दुनिया से अकेली नहीं जाओंगी तुम्हें भी साथ लेके जाओंगी चाहे मुझे तुम्हारा खूनी क्यों रह बना पर तेरी ये मजाल हां तु समझती है के तु मेरी जान ले लेगा बचा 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 आपाँ! बालम, गयो बालम, गयोगा एकुष बालम! ओखाँ! Goni! मामा, हाँ नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूँगा मैं विजय की जिंदगी कभी बरबाद नहीं होने दूँगा मामा, गूर बाई, बाई च्या हुआ घजब हो गया शान्ती की मा, राज ने अपने गाओं में किसी लड़की का खुन कर दिया अपने राज ने? यह दो उसके तद्बीर चपिए उसका नाम भी लिखा हुआ यह दा मुम्किन है यह देख, इस वक्तों सिती जिल में मैं सु मिलके आता हूँ हाँ जाँ जाँ मैं भी चलोगी अच्छे बाद मैं कपर बले लेता हूँ राज यह तुमने क्या किया, what have you done my boy मेरे हाँ से खुन हो गया है, चौधी इसाहब मैं यह कभी नहीं मान सकती कि आप अपने हाँ किसी के खुन से रण सकते है शानति दुनिया में कई बात ऐन्होनी होती है लेकिन हो जाती है चौधी साहब आपने कभी सोचा था कि आप सब की खुशिये को चलकर मैं आप लोगों से अलग हो जाऊँगा उस बात की एक वज़े थी राज, तुम्हारा फर्ज, तुम्हारा वचन, लेकिन बे सबब बेवज़े खुन तो नहीं किया जाता वज़े तो हर बात की होती है, लेकिन हर बात पर बहस नहीं की जाती, और नहीं मैं बहस करूँगा राज, चादरी साहब, आप मुझे मेरे हाल पर छोड़ दीजी, हिम्मत नहारो राज, तुम मुझे सारी बाते साफ साब बता दू, मैं सरकारी नौकरी छोड़कर तुम्हारे तरफ से मोकनमा लोगा मेरे बचाओ की कोई सूरत नहीं, पुलिस ने मुझे रगे हाथों पकड़ा, कोई बात नहीं, राज, एक इलतजा है, हाँ, कहो, मैं तुम्हारे लिए सब कुछ करने को तयारू, कहिए, राज बाबू, मेरे बात, जीजी और कौरी को सहारा जीट, ये तो ठीक है, राज, सुनो तो, राज, राज बाबू, राज, पिताजी क्या हो गया है, ये तो बिलकुल ही बदल गए है, हम, हम से भी छुपा रहा है, आव बचाए, बाईया, चुप कियो, कुछ तो बोरो, मैं चुपी अच्छा, बाईया, तुम्हारे सेवा मेरा कौन है, जो उने बचाए, अब मैं क्या कर सकता हूँ, उसने खून किया और पकड़ा गया, नहीं जी, पुलिस दोश है, ये लज़म खामखा उनके सर आया है, पुलिस कभी किसी बेगुना आदमे को पकड़ती है, उनको किया पड़ी है, वो किसी का खून करे, जाए ना, किसी ना किसी तरह चाचा को अब मैं कैसे लाओ, अगर कतल करने से पहले वो मुझसे मशवरा करता, तो मैं उसको ऐसा प्लैन बताता कि कोई उसकी हवा को भी ने चूँ सकता, लेकिन बेवकूफ ने कतल किया और लाश के सिरहने खडा रहा, कुछ भी करो भाया, भगवान के लिए उन्हें बचारो, मैं फांसी की बजाए उम्रकैत की सजा दिलवा दो, भाया, और कुछ नहीं कर सकते, यह क्या कम है कुछ, बात बहुत आगे बढ़ देगे बेटी, राज का के सेशन के सुपर्द हो गया, सच, और पबलिक प्रोसीकुटर के हिस्चे से, इस केस पर मुझे भैस करने पड़ेगी तो आपकी कोशिश यह होगी कि राज को खुन का जिम्मेता ठाराया जाए, मुझे अफसोस है बेटी, लेकिन यह फर्ज मुझे निभाना ही पड़ेगा, पिता जी, अगर राज से मेरी शादी हो गई होती, तब भी आप यह फर्ज निभाते है, शान्ती, राज से मुझे और हमदर्दी जरूर है, लेकिन कानून का जजबात से कोई तालुक नहीं, वो अपने जर्म का इकबाल कर चुका है, सारी गवाईयां उसके खिलाफ हैं, सारे सुबूत उसके खिलाफ हैं, अगर यही सुबूत और गवाईयां राज के हक में हो जाएं तो, बेटी, अब य विष्टे और जजबात से कोई तालुक नहीं, लेकिन याद रखना, कछेरी में मैं तरह पिता नहीं, बलके मुकाबले का वकिल होंगा, मुझे आपकी रियायत नहीं, बलके आपका आशिरवात चाहिए, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर केस मैं जीत गया, तो एक बाकी जीत होगी, तरहाल जीत हमारी होगी, घघए, बलके पर अब पर नहीं, बलके आपकी एकुष्णी की तरफ से तमाम गवाइओ तरह पर्यावाद ही, तरहाएँ जिस्थे मकामल तर पर ये सावित हो चुका है, के मुल्जे में खुनी है, फिर भी तमाम गवाईयों की रोशने में, मैंस्ता, पर्थे पर्वाईयों की रोशने म इस मामले को एक बार फिर दो रहता हूं, पुलिस के बयान के मुताबिक, 22 अगस्त की शाम के पांच बजे, मुल्जिम एक खुबसूरत जवान लड़की को एक सुनसान जगह पर ले गया, गतल करने के रादे से, वहां उसने उस लड़की को एक उची पहाड़ी से धक्का दे और मुल्जिम को बॉख लाया, उसी लाश के पास खड़े हुए देखा, उस खौफनाक मंजर को देखकर, वो दोनों तूफान की तरह इंस्पेक्टर रामलाल के घर की तरफ भागे, और जाकर सारा वाक्या सुनाया, इंस्पेक्टर रामलाल बिजली की तरह मौके पर इसलिए वो भाग न सका और मुल्जिम गिरफतार हुआ, इसलिए और मुल्जिम अपनी जबान से अकबाल करता है कि मक्तूला को उसने उची पाड़ी से धक्का देकर उसका खून कर दिया, इसलिए मैं अदालत से दर्खास करूँगा, कि इन सब बातों पर नजर रखते बल्रकी कौन थी, और तुम ने उसे कतल क्यूं किया, मैं अपना जर्म मान चुका हूँ, इसके लावा मैं और कुछ नहीं कहना चाहता हूँ, अगर तुम खुद बहस करना नहीं चाहते, तो कोड तुमाई तरफ से बहस करने के लिए, एक वकील मुकदर कर सकती है, यूर अ मैं मुल्जम से इजाज़त नहीं मांग रही, बलके मुल्जम की बीबी की तरफ से मुझे इस केस पर बहस करने के लिए हिदायक की गई है, मिशानती, अगर मुल्जम कुछ कहने को तयारी नहीं, तो फिर आप वदू इस केस पर क्यों बहस करना चाहती है, यूर अगर जब मुल्जम अपने जुरूम का इदबाल करता है, तो हालाग पर पर परदा डालने के लिए क्यों तुला हुआ है, जब जब क्यों, मुझे कोई कुछ कहने पर मजबूर नहीं कर सकता, तो इसका मतलब ये हुआ कि तुम्हारी खामोशी की वज़े को मजबूरी है, मेरी कोई म करती है, परसी, इंस्पेक्टर रामलाद, जी, आपने मुल्जम को गरिफतार किया, जी हाँ, आप उस जुरूम का पता कैसे चला, दो चरवाहों ने मुझे घर पर आकर ख़बर की, क्या उन्होंने आँखों देखा हाल सुनाया, जी हाँ, वो अधर से गुजर रहे थे, त वर्दी पहनने में आपको कितना वक्त लगा, खरीब 10 मिनिट, आपके घर और कतल की जगे में कितना फासला होगा, खरीब तो मीद, वो फासला टैकरने में आपको कितना वक्त लगा, खरीब 20 मिनिट, आइसी, 10 मिनिट आपको वर्दी पहनने में लगे और 20 मिनिट वहाँ पहुचने में इसका ये मतलब हुआ कि आपको कुल 30 मिनिट लगे जी क्या आप ये मालूम करने में कामयाब हो सके कि मक्तूला कौन थी और कहा की रहने वाली थी जी अभी तक नहीं लाश को दो हफते तक सरकारी मुर्दा खाने में महफूज रखा गया कई बार अखबारों मे विष्टहार दिये गए लेकिन लाश का कोई वारिस नहीं मिला मालूम होता है मक्तूला कोई अनाथ थी इंस्पेटर रामलार पोस्ट मार्टम की रिपोर्ट कहती है कि उस अनाथ लड़की के जिसम पर चूरे का एक घाव था क्या आप उस चूरे को पाने में कामयाब हो सक जी नहीं हमने पूरी चान भी इन की लेकिन चुरा नहीं मिला तो क्या आपने उस अनाथ चूरे के लिए भी बार बार अखबारों में इश्टहर दिये जी वह बात ये थी के लिए तो यू कन गो थैंक यू